सड़क के किनारे कोई बहान खडानी होगा सड़क स्टंड करनी की जगे नहीं है हर एक माफ्या की कमर तोड़ दा लिए अवैद स्टेंड तो हम हराल में हटा दें किसी भी सड़क पर वा हाईवे हो इस्टेट हाईवे हो एक्सप्रेस वे हो जिला मार्ग हो नगरिय चौराहा हो या कोई भी अन्यस्थल हो अवैद बस स्टेंड टैक्सी स्टेंड त्री विलर स्टेंड रिक्सा स्टेंड या कोई भी इस परकार की अवैद गद्विधी नहीं चलनी चाहिए अगले चौबीस घंटे के अंदर अवैद इस्टेंड तो हम हराल में हटा दें माफिया प्रविधी के किसी भी ब्यक्तिकों किसी भी ठेका पट्टे के साथ मत जुड़ने दीजे एक भी माफिया जुड़ेगा उसका पुरा गैंग फिर वहाँ पर अनैतिक और अवैद कर देगा उसकी अर्थिक गद्विधी को पुरी तरह ब्लॉक कर देना और यह जितने भी अवैद स्टेंड चल ले हैं डगामार बसे चल लई हैं ओबर लोडिंग के कारे चला इसमें माफिया गुरूप अभी भी हावी है इसको रोकना हर एक हाल में रोकना सड़क के किनार क्यों खड़े हैं बहुत बार एक्सिटेंड के कारण भी बनते हैं यह सड़क के किनारे कोई बहान खड़ा नहीं होगा नियमित पेट्रोलिंग करना उनके लिए पार्किंग के स्पेस उपलब्द करवाईए या ने था वो सड़क पर चलते रहें धाबा भी अगर पार्कि इंद्र पर रोकना ऐसा नहीं कि आप सड़क पर लेकर आने के बाद फिस सड़क पर अवैद रुप से जाम लग रहा है लंबा जाम में लोगों को फंसना पढ़ रहा है कि पांच टन की छमता है उसमें 15 टन नहीं जाएगा या 10 टन नहीं जाएगा सड़कें खराब होती है और फिर उसके बाद जहां मर्जी आती वहां वो टपना ट्रक और अपना बाहन खड़ा करके सेस अन्य लोगों के भी आना जाने को पूरी तरह बाधित करते हैं सड़क इस्टंड करनी की जगे नहीं है ओबर ब्रिजेज या फ्लाई ओबर के ओपर जो इस्टंड होते हैं अपने पाइक से हर हाल में इसको रोकना पाइक से चलना हैं तो हेलमेट अन्वारे करने की आउसकता है बतानी की आउसकता एक सप्पा आवर्नेस के कारिकरम चलाईए पहले आवर्नेस और फिर अगर आवर्नेस के बाद आपको लगता है कि अब हमें इन्फोर्समेंट की आ हम आनलाइन तो दें लेकिन इस बात को सुनिस्चित करें कि ट्रैक पर भी हम उनकी एक बार देखें कि वहाँ इस योग्या है कि नहीं है कि हम उसे ड्राइविंग लाइसेंस दे सकें अनिता खैरात के भाव बांटने की वो बंद करिये और आर्टियो के कारेल है दलालों से मुक्त हों किसी भी प्रकार की दलाली की गद्विधी वहाँ न चले स्पीड ब्रेकर बनते हैं सड़कों पर एक कमड तोडू न बनाए एक टेवल टॉप स्पीड ब्रेकर बनें अगर कोई बिमार बेकती है उसको भी परेशानी नहीं होगी लेकिन साथ साथ हम अगर मार्किंग करते हैं वहाँ पर तो स्पीड अपने आप लीमिट हो जाती है लेकिन जब वो कमर तोड़ू बनाते हैं तो कोई बिमार बेकती जा रहा है उसके लिए बड़ा या कोई बच्चा है कोई गर्वती महला है उसके लिए खतरनाक हो सकता है कहीं भी हमें ये कमर तोड़ू स्पीट ब्रेकर नहीं दिखने चाहिए इनको हटा दीजें चितनी जल्दी हटाइए उसको